Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी ये कलियों वाली velvetfrock की cutting Stitching बहुत ही आसान तरीके से step by step. So guys, ये कलियों वाली frock मैंने कटवर्क पैटर्न में बनाया है। इसके नेक, स्लीव और घेरे में हमने ये कटवर्क बनाए हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है, तो वीडियो को अच्छे से समझने के लिए एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें। तो देखिए, जो वीडियो में हमने कलियाँ कट करने का तरीका बताया है, वो जो तरीका है बहुत ही आसान है। आप उसी तरीके को फॉलो करेंगे तो आप किसी भी मेजरमेंट के हिसाब से ये कलियों वाली डिज़ाइनर frock बना सकते हैं। सो गाइज़, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ये वीडियो, ये डिज़ाइन और ये तरीका आपको कैसा लगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कलियों वाली frock बनाने के लिए मैंने ये ऑलिव ग्रीन velvet फैब्रिक लिया है। ये हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है। अगर आपका स्मॉल साइज़ है तो आप इसको डेढ़ मीटर में भी बना सकते हैं। तो यहाँ जो मेरी kurti का यानी frock का मेजरमेंट है वो स्क्रीन पर देख सकते हैं। कुछ इस तरह से हमें अपना मेजरमेंट ले लेना है। ये हमारा बॉडी का मेजरमेंट है। इसके बाद देखिए जो हमारा velvet फैब्रिक है इसकी दोनों किनारियाँ मैंने कट कर ली हैं। तो किनारे निकालने के बाद हमारी जो कटिंग है वो बहुत ही आसानी से हो जाएगी। अब कपड़े को किनारे वाली साइड से मैंने डबल फोल्ड करके रखा है और डबल फोल्ड करने के बाद ये 43 इंच है। दो मीटर में मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि मुझे जो लेंथ है वो 42 इंच चाहिए। तो जितनी भी हमें लेंथ चाहिए उसके हिसाब से हम एक इंच मार्जिन का ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने 43 इंच की लेंथ ले ली है डबल फोल्ड करने के बाद। इसके बाद हम कपड़े को इस तरह से फोर फोल्ड करेंगे। तो velvet फैब्रिक में अरज़ काफ़ी होता है, बट हम इसका जो अरज़ है वो देखिए 22 इंच ले रहे हैं। तो बिल्कुल नॉर्मल अरज़ है, यानी चवालीस इंच के अरज़ में भी आप ये frock बना लेंगे। और इसको आप किसी भी कपड़े में बना सकते हैं अगर आप velvet फैब्रिक में नहीं बनाना चाहते। और ये हमारी लंबाई है 43 इंच। इसके बाद देखिए velvet कटिंग करने से पहले आप मेरे चैनल पर velvet cutting Stitching tips वाली वीडियो ज़रूर देख लेना, जिसमें मैंने velvet के शेड को किस तरह से अरेंज करना है वो बहुत ही अच्छे से समझाया है। यानी velvet फैब्रिक में दो शेड होते हैं, एक लाइट शेड होता है ग्लॉसी और एक डार्क शेड होता है जो मैट शेड होता है। तो आपको कौन सा शेड चाहिए उसी के हिसाब से मैंने वो वीडियो बनाई है। वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पर मैंने अपने फैब्रिक का जो शेड है वो डिसाइड कर लिया है। तो कलर को ध्यान में रखते हुए इस साइड से मैं कलियों की नैरो साइड बनाऊंगी जो हमारे शोल्डर पर आएगी। कपड़ा हमने फोर फोल्ड करके रखा है, तो यहाँ पर जो कलियाँ हैं वो भी हमारी चार ही निकलेंगी। अब देखिए सबसे पहले हम अपनी सेंटर की जो चार कलियाँ होंगी वो कट कर लेंगे। तो यहाँ से हम सबसे पहले अपने शोल्डर से कमर की लेंथ लेंगे, यानी शोल्डर से इंच टेप रखेंगे और कमर की जो भी लेंथ आएगी वो मार्क कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर साढ़े पंद्रह इंच ले रही हूँ। आपका साइज़ जो भी है आप उसी के according shoulder to waist length ले सकते हैं। तो यहाँ पर साढ़े पंद्रह इंच मैंने मार्क कर लिया है। अब इसी के सामने से हमने चार इंच मार्क करना है।
तो सभी साइज़ में आप ये चार इंच ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ से भी हम चार इंच लेंगे और ऊपर से भी चार इंच मार्क कर लेंगे। यानी चार इंच की चौड़ाई है और लंबाई जो है हमने पंद्रह इंच ली है। अब इस मार्क को हमने सीधा कर देना है इस तरह से। तो ये जो लंबाई है ये मैंने साढ़े पंद्रह इंच ली है। इसके बाद नीचे की तरफ से यानी घेरे से हम कली की चौड़ाई नौ इंच रखेंगे। अगर आप कपड़े का अरज ज़्यादा ले रहे हैं तो आप इसकी कली की जो चौड़ाई है नीचे से बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको कम से कम अरज में ये frock बनाना दिखा रही हूँ। तो नीचे से मैंने नौ इंच लिया है, यानी कली की जो नीचे से चौड़ाई है वो हमने नौ इंच ले ली है। अब यहाँ से इंच टेप को हम तिरछा रखेंगे और इस तरह से मार्क कर देंगे। तो ये हमारी चार कलियाँ कट हो गई हैं फ्रंट और बैक के लिए जो हमारी सेंटर में आएंगी। इसके बाद अब हमने यहाँ से इसकी कटिंग कर लेनी है और साइड में जो हमारा फोल्ड है ये भी कट कर लेंगे और बीच में से भी कट कर देंगे। कट करने के बाद ये देख सकते हैं आप, ये हमारी चार कलियां कट हुई हैं। अब इसमें से एक कली हम उठाएंगे और इसको इस तरफ रख देंगे ऐसे करके, और यहाँ हम इस कली को अच्छे से सेट कर देंगे। अच्छी तरह से रखने के बाद अब जो हमारा बीच में कपड़ा ये तिरछा दिख रहा है इसको हम कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ से ये हम कट करके इसको निकाल देंगे और यहाँ साइड से भी इसको सीधा कट कर लेंगे। अब देखिए टोटल हमारी आठ कलियाँ कट हो चुकी हैं। ये सेंटर की चार थी और ये साइड वाली चार हैं। अब ये साइड वाली कलियों को उठाकर हमने यहाँ रखना है इस तरह से, और इस कली की सीधी वाली साइड को हमने यहाँ तिरछी वाली साइड में मिलाकर इस तरह से रखते हुए सिलना है। तो इनकी जो सिलाई है वो कुछ इस तरह से होगी और साइड से ये जो हमारे चार पीस हैं ये इसके साथ इस तरह से सिल जाएंगे। इसके बाद इसमें से हम दो दो कलियां साइड में रखेंगे जो हमारे बैक पार्ट में होंगी। तो देखिए चारों में से मैंने दो दो कलियां साइड में रख दी हैं। अब ये जिस तरह से रखी हैं वैसे ही करके हमने इसको स्टिच करना है। एक बार मैं इनकी चौड़ाई आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए ये जो साइड वाली है ये हमारे पास नौ इंच है, यहाँ से भी नौ इंच है और नौ इंच ही हमने यहाँ ये दो जो कलियाँ हैं इनकी चौड़ाई ली थी ये भी नौ इंच है। अब हमारे पास ये छः कलियाँ हैं जिनको आपस में इस तरह से जॉइंट करना है। तो इनको सिलने के लिए कुछ ख़ास बातें हैं जो ध्यान में रखनी है। तो देखिए कलियों को सिलने के लिए जो कली की सीधी साइड है वो मैंने ऊपर रखी है और जो तिरछी साइड है वो मैंने नीचे रखी है, क्योंकि तिरछी साइड हमेशा खिंचकर लंबी हो जाती है इसलिए हम इसको नीचे रखेंगे और जो सीधी साइड है वो हम ऊपर रखेंगे, क्योंकि अगर उस पर हमारा थोड़ा सा सिलते हुए तेज़ हाथ भी लगेगा तो वो नीचे के बराबर ही हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों कलियाँ हमारी बराबर हो गई हैं। सो ऐसे करके हमने ये छः कलियाँ आपस में जॉइंट कर ली हैं। तो फ्रंट और बैक के पार्ट बिल्कुल एक जैसे करके ही हमने स्टिच कर लिए हैं। सो ये देखिए ये हमारी छः कलियाँ कुछ इस तरह से जॉइंट हो गई हैं।
और साइड की जो हमारी कली अभी हमने कटिंग नहीं की है वो अब हमने कट करना है। इसको हाफ में फोल्ड करेंगे ऐसे करके और अच्छी तरह से बिछा लेंगे। इसके बाद हमने इसी के ऊपर दूसरा वाला पार्ट रखना है बराबर मिलाते हुए और इनको इस तरह से रख लेना है। अब यहाँ से जो हमारा आधा इंच का सिलाई है सेंटर की कली का, यहाँ पर देखिए मैंने मार्क कर लिया है। आगे की जो मार्किंग होगी इस मार्क के बाद होगी, यानी आधा इंच छोड़ने के बाद हमने अपने शोल्डर का हाफ लेना है। तो शोल्डर का हाफ मैं सात इंच ले रही हूँ। नेक की चौड़ाई मैं तीन इंच लूँगी। आप अपने साइज़ के हिसाब से नेक की चौड़ाई कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा इंच पर हम कंधी डाउन कर देंगे और इसको तिरछा मिला देंगे। इसके बाद हमने आर्म होल की लेंथ लेनी है अपनी साइज़ के अकॉर्डिंग, तो मैं यहाँ पर सात इंच ले रही हूँ और इसको सीधा कर देंगे। अब यहाँ से हम अपने बस्ट का फोर्थ पार्ट मार्क करेंगे। तो यहाँ पर जो आधा इंच है सेंटर का मार्क है सिलाई का, उसको छोड़ने के बाद मैंने दस इंच मार्क किया है और दो इंच हमने मार्जिन ऐड कर लिया है। फ्री हैंड से हम बैक आर्म होल की शेप देंगे और आधा से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की शेप देंगे। इसके बाद देखिए शोल्डर से इंच टेप रखेंगे और कमर की जितनी भी लेंथ ली थी उस पर मार्क कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर पंद्रह इंच पर मार्क किया है। इसके बाद यहाँ से कपड़े को हम सीधा कर लेंगे और कमर का फोर्थ पार्ट मार्क करेंगे। तो मैं यहाँ पर कमर की जो फिटिंग है साढ़े आठ पर करूँगी, दो इंच मैंने मार्जिन ले लिया है। अब ये हमारा फिटिंग का मार्क है और ये हमारा कटिंग का मार्क है। इसके बाद देखिए कमर से इंच टेप रखेंगे और यहाँ इस कॉर्नर पर तिरछा करके मिला देंगे। ये कमर की साइड आपको थोड़ा सा कप, कपड़े में झोल है तो इसको निकाल देंगे इस तरह से और मार्क को सीधा कर देंगे। इसके बाद हमने इसकी कटिंग कर दी है और देखिए झोल जो है कमर की साइड से वो निकल गया है। अब जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसमें आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे ये वाली। तो जो हमने मार्किंग की थी एक्स्ट्रा उस पर हमने कटिंग कर दी है। इसके बाद हमने इसमें नेक बनाना है। तो गाइज नेक जो है वो मैंने ऑलरेडी इस तरह से फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है। नेक की चौड़ाई मैंने छः इंच ली है और लंबाई सात इंच ली है। और ये जो नेक है ये मैंने राउंड शेप में कटवर्क देकर कट किया था। तो नेक की लंबाई चौड़ाई आप अपने हिसाब से ही रखेंगे, दोनों के सेंटर से सेंटर मिलाकर जो हमारे नेक की शेप है उसी के अकॉर्डिंग हमने सिलाई लगाकर अपना फ्रंट वाला नेक तैयार कर लेना है। इसके बाद हम अपना बैक नेक कट करेंगे। बैक नेक कट करने के लिए मैं फैब्रिक को डबल फोल्ड करके इसके ऊपर रखूँगी। तो फैब्रिक में भी मैंने सेंटर में जॉइंट लगा रखा है। अब यहाँ से हम आधा इंच छोड़ते हुए सिलाई का जो दबाव है उसको छोड़ते हुए तीन इंच चौड़ाई लेंगे नेक की और बैक नेक की गहराई में पाँच इंच ले रही हूँ। इसके बाद हम अपने नेक की शेप दे देंगे। तो मैंने यहाँ पर गोलाई में शेप देकर इस तरह से कट कर लिया है। इसके बाद हमने ये जो नेक की स्ट्रिप है इसकी गोलाई लगभग डेढ़ से दो इंच लेकर कट कर लेना है। सो आप चाहें तो बैक नेक कैनवास पर ही बना सकते हैं। मैं नेक को फैब्रिक पर बना रही हूँ। इस तरह से पट्टी को रखेंगे, एक पैर की सिलाई लगाकर बैक नेक तैयार कर लेंगे। तो लीजिए ये हमारा फ्रंट वाला नेक है जिसको हमने कटवर्क में बनाया है और इस नेक में मैंने नेक बनाकर तुरपाई भी कर ली है। इसके बाद हम ये फ्रंट वाला पार्ट लेंगे और अब हमने इसमें कटवर्क बनाने हैं। तो देखिए जो कलियां हैं हमारी आठ इंच पर हैं, यानी हमने नौ इंच पर कट की थी। और जो साइड की कलियां हैं वो हमारी साढ़े आठ इंच की हैं, क्योंकि अभी इसका साइड का आधा इंच का दबाव फिटिंग में जाएगा तो ये साढ़े आठ इंच है। बाकी जो सेंटर की चार कलियां हैं ये हमारी आठ इंच पर हैं। अब कटवर्क बनाने के लिए मैंने पेस्टिंग कैनवास ली है। ये इसको मैंने अभी डबल फोल्ड करके रखा है क्योंकि फ्रंट और बैक में कटवर्क बनाएंगे हम। तो इसकी कैनवास की जो लंबाई है वो हम अपने frock के घेरे के बराबर लेंगे और कैनवास की चौड़ाई मैंने तीन इंच ली है। अब इसको हमने देखिए इस तरह से डबल फोल्ड किया। इसके बाद हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। फोर फोल्ड करने के बाद मैं इसमें पिन लगा रही हूँ। आप इसमें कच्ची सिलाई भी कर सकते हैं ताकि इस पर हम मार्किंग और कटिंग कर सकें, तो ये इधर उधर नहीं भागेगा। अब नीचे से ऊपर की तरफ मैं एक इंच पर मार्क कर रही हूँ। सो ये मार्क को हम एक इंच पर करेंगे और फिर इस मार्क को हमने इस तरह से सीधा कर देना है, इस तरह से। कैनवास को अभी हमने फोर फोल्ड करके रखा है। ये बंद वाली साइड है, यहाँ से हमने आगे की तरफ आठ इंच पर मार्क करना है। इसके बाद फिर हमने आठ इंच पर मार्क करना है और आगे भी हमारा आठ इंच पर ही मार्क होगा यहाँ पर। अब देखिए कटवर्क कट करने के लिए मैंने ये प्लेट ली है। ये बिल्कुल सीधी प्लेट है। इस प्लेट की जो गोलाई है वो दस इंच है, आगे से और पीछे से ही देखिए इस तरह से। अब इसी की हेल्प से मैं ये बड़े वाले कटवर्क कट करूँगी। तो कटवर्क की जो गोलाई है बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से मैंने प्लेट रखी है और बस यहाँ पर मार्क कर देना है। और लीजिए ये हमारा कटवर्क मार्क हो चुका है। अब ऐसे ही करके हम ये वाला कटवर्क भी मार्क कर देंगे। सो गाइज कटवर्क की जो गोलाई है वो हम अपनी कलियों की चौड़ाई के बराबर ही ले रहे हैं। अब यहाँ से भी हम आठ इंच पर मार्क कर देंगे और ये साइड का कटवर्क भी मार्क करके इस तरह से ले लेंगे। तो लीजिए ये हमारे तीनों कटवर्क जो हैं वो मार्क हो चुके हैं। अब इसकी हमने कटिंग कर लेनी है। तो पहले हम आधा इंच सीधा कट करेंगे क्योंकि ये आधा इंच जो है वो हमारा दबाव में चला जाएगा। इसके बाद यहाँ से हम कटवर्क को कट करना स्टार्ट करेंगे। तो सभी कटवर्क हम इस तरह से कट कर लेंगे। इससे हमारे कटवर्क बहुत ही आसानी से कट हो जाएंगे क्योंकि हमने इसको फोर फोल्ड कर लिया है और सारे कटवर्क एक ही साइज़ में एक ही शेप में कट होंगे। तो लीजिए ये कटवर्क मैंने कट कर लिए हैं। ये दो पट्टियाँ हमारे हमें रिसीव हुई हैं फ्रंट और बैक के लिए। और कटवर्क की ये चौड़ाई देख सकते हैं, कलियों की चौड़ाई के बिल्कुल बराबर है। अब कटवर्क को पेस्ट करने के लिए मैंने ब्लैक कलर का फैब्रिक लिया है जिससे हम पलटा लगाएंगे। और फैब्रिक की जो चौड़ाई है वो मैंने साढ़े चार इंच ली है। सो यहाँ पर आप सेम कलर का फैब्रिक भी ले सकते हैं। अब कैनवास की पेस्टिंग वाली साइड को हम फैब्रिक के ऊपर रखेंगे। कटवर्क की साइड से हम सिर्फ एक पैर का फैब्रिक छोड़ते हुए यहाँ पर आयरन कर लेंगे और नीचे से जितना एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम कटवर्क के ऊपर चढ़ाते हुए आयरन कर लेंगे। तो लीजिए कैनवास को मैंने फैब्रिक पर इस तरह से पेस्ट कर लिया है। अब इनको इस तरह से हम रखकर सिल देंगे ऐसे करके।
और कली का जो जॉइंट है वो हमारे कटवर्क का जो सेंटर है यहाँ पर आएगा। सो इस तरह से हमने सिलाई कर ली है। ये इसकी रॉन्ग साइड मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए जहाँ हमारी कलियों का जॉइंट है वहीं पर हमारे जो कटवर्क की वी शेप है वो आई है। ऐसे करके ही बिल्कुल सिलना है। इसके बाद क्वार्टर इंच फैब्रिक छोड़ते हुए हम एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे और इसमें छोटे छोटे कट लगा लेंगे। इसके बाद हम ये कटवर्क वाली साइड रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। और अब हमने देखिए क्या करना है, क्योंकि हमारा घेरा जो है वो राउंड शेप में है, बट हमने सीधी पट्टी ली थी, तो इसको प्रॉपर गोलाई देने के लिए हमने जो हमारा कैनवास है उसमें हल्की सी एक पिंटैक्स बनानी है। इस तरह से सेट करते हुए हम यहाँ पर क्वार्टर इंच चौड़ी ये एक पिंटक्स आएगी कैनवास में। सो यहाँ पर ये पिंटक्स को सेट करते हुए हम आयरन करेंगे और ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगी और जो हमारा घेरा है वो भी राउंड शेप में आ जाएगा कैनवास के साथ। सो ऐसे करके मैं इन इन सभी कटवर्क के सेंटर में ये छोटी सी एक पिंटक्स बनाऊंगी और आयरन कर लूँगी। दोनों घेरों को मैं ऐसे ही करके रेडी करूँगी। आप चाहें तो इस पर सिलाई भी कर सकते हैं, बट मैंने इसके ऊपर देखिए आयरन की है। आयरन करने के बाद हमारी ये क्वार्टर इंच चौड़ी जो प्लेट आई है ये सेट हो गई। उसके बाद मैंने इसके अंदर रिविल सिविल टेप लगाकर इसको पेस्ट किया और बाद में मैंने इसके ऊपर तुरपाई कर ली। मैं इसके ऊपर सिलाई नहीं कर रही हूँ, आप इसके ऊपर सिलाई भी कर सकते हैं। तो लीजिए ये हमारे दोनों घेरे तैयार हो चुके हैं कटवर्क बनाने के बाद। अब हमने इनके शोल्डर जॉइन करने हैं। तो जो हमारी बैक नेक की कंधी है उसको फ्रंट की तरफ इस तरह से टर्न करेंगे और यहाँ पर आधा इंच का दबाव लेकर दोनों कंधियों को स्टिच कर देंगे। साथ ही साथ हमने इसकी जो साइड की मार्किंग है वो कर ली है। जो हमने कटिंग के टाइम एक साइड में मार्किंग की थी वो हमने दूसरी साइड में कर ली है। फिटिंग लगाने के बाद हम इसमें ये स्लीव्स लगाएंगे। तो स्लीव्स को मैंने कुछ इस तरह से रेडी कर लिया है। आ, मेरी स्लीव्स का जो मेजरमेंट है वो आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये देखिए स्लीव मोरी पर भी मैंने कटवर्क बनाए हैं, ब्लैक कलर के फैब्रिक का पलटा लगाया है और जो मेरे कटवर्क का मेजरमेंट है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए इस तरह से ये चौड़ाई नीचे से इसकी डेढ़ इंच है और लंबाई जो है कटवर्क की एक इंच है। इसी कटवर्क का साइज़ मैंने नेक पर बनाया है और इसी साइज़ से मैंने स्लीव पर बनाया है। अब इन दोनों स्लीव की फिटिंग लगाकर हम अपनी kurti के साथ अटैच कर देंगे। आप चाहे तो कंधी ज्वाइन करने के बाद स्लीव अटैच कीजिए, बाद में फिटिंग लगा लीजिए। सो गाइज़ उम्मीद करूँगी ये चीज़ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। और स्लीव का जो लेंथ विड्थ है आप अपनी kurti के आर्म होल के हिसाब से ले सकते हैं। तो लीजिए ये स्लीव हमने लगा ली है और kurti हमारी इतनी रेडी हो गई है। सेंटर में मैं मैचिंग बटन लगा रही हूँ, आप किसी भी तरह के डिज़ाइनर बटन लगा सकते हैं। सो यहाँ पर सेम मैंने ये फैब्रिक बटन लिए हैं जो इस तरह से लगा दिए हैं और इसके साथ ये मैंने सेम कलर की velvet पैंट स्टिच की थी।
और इस पैंट की जो cutting Stitching का वीडियो है वो मैं अपने सेकंड चैनल जैदी ट्यूटोरियल्स पर पोस्ट कर चुकी हूँ। पैंट का जो लिंक है वो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। एंड जो velvet cutting Stitching की टिप्स वाली वीडियो है वो भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। और अगर आप वीडियो देखते देखते यहाँ तक आ गए हैं तो वीडियो के एंड स्क्रीन पर मैं दोनों वीडियो का लिंक लगा रही हूँ, वो क्लिक करके आप देख लेना, या फिर आप इस वीडियो के फर्स्ट पिन कमेंट में लिंक चेक कर सकते हैं। सो गाइज़, ये मैंने बनाई है बारह कलियों की कटर वाली frock. आप कितनी कलियों वाली frock की वीडियो मेरे चैनल पर देखना चाहते हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। साथ ही साथ ये भी ज़रूर बताएं आप velvet में किस तरह की frock, kurti, ड्रेस डिज़ाइनिंग की वीडियो देखना चाहते हैं। तो चलिए यहाँ कर वीडियो कंप्लीट होती है। उम्मीद करूँगी अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। और अगर ये वीडियो शेयर नहीं की है तो प्लीज़ अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरी वीडियोस पहुँच सके। तो चलिए यहाँ कर वीडियो कंप्लीट होती है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.